Hello students, welcome to my channel. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा CDP का कोर्स, जिसमें हम 20 टू 25 वीडियोस के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेंगे, जितना हमें htet में रिक्वायर्ड है। अब यहाँ पर जितने भी कॉन्सेप्ट्स और टॉपिक्स आएंगे वो मैं टीजीटी और पीजीटी के अकॉर्डिंग बता दूंगी कि कौन सा इम्पोर्टेंट है। ये नोट्स मेरे खुद के लिखे हुए हैं, तो अगर आपको, आप चाहो तो इन्हें नोट भी कर सकते हो, या फिर जनरली आप सुन भी लोगे एक दो बार वीडियोस को, तब भी आपका CDP हो जाएगा। तो मैंने कुछ टॉपिक वाइज इसे सेलेक्ट किया है जो हमें पढ़ने चाहिए। अगर आपको इससे ज़्यादा पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो, बट ये वीडियो एक बार सुनने से आपकी हेल्प हो जाएगी। सो, हमारा जो, अ, एक्चुअली CDP है, CDP का फुल फॉर्म ही है child development pedagogy, कि हम जो बच्चा है बड़ा होता है उसमें डेवलपमेंट्स आती हैं, उनको एक टीचर के एक्सपेक्ट, एस्पेक्ट से हम कैसे रिलेट कर पाएंगे, ये बात है सिर्फ। अगर हम बात करें टीजीटी की, तो टीजीटी का बच-, जो टीचर होता है वो सिक्स्थ से टेंथ तक के बच्चों के बीच में रहता है, तो उसे उस एज के बच्चों के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए कि कैसे उसकी development होती है। अगर एक पीजीटी की बात करें तो उसे नाइन्थ से प्लस टू तक रखते हैं, तो उसे एक टीनेज वाले बच्चे के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। तो ये सब्जेक्ट उसी पे फोकस करता है और htet में इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। इस सब्जेक्ट में बहुत सारे, अ, जो हमारे साइकोलॉजिस्ट आए उन्होंने अपनी बहुत सारी थियोरीज भी दी, तो उनमें से कुछ थियोरीज भी पढ़ी हैं, लेकिन स्टार्ट करने में सबसे पहले बेसिक पढ़ते हैं। जो बेसिक है ये वाला चैप्टर, इसी में आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। मैं इसमें, अ, I think आपको फर्स्ट चैप्टर थोड़ा सा क्लियर भी ना हो, जैसे जैसे आप थियोरीज पढ़ते जाएंगे आपको क्लियर होता जाएगा। अ, मैं थोड़ा सा, अ, वे में आपको, अ, बताती जाऊंगी। जो हमारा फर्स्ट है उसमें हमें पढ़ना है कि कौन, अ, development क्या है और development एक बच्चे की लर्निंग से कैसे रिलेट करता है। सो, development क्या होती है, एक बच्चे को डिपेंडेंसी से ऑटोनॉमी की तरफ लेके जाना। ऑटोनॉमी मतलब इंडिपेंडेंट की तरफ। एक बच्चा बिल्कुल छोटा होता है, उसे चलना भी नहीं आता, वो हमारे सहारे चलता है, लेकिन धीरे धीरे वो चलना सीख जाता है, तो वो उसकी development है। वो हमारे ऊपर डिपेंडेंट था, then वो इंडिपेंडेंट हो गया। तो development जो होती है वो क्वालिटेटिव प्लस क्वांटिटेटिव चेंजेस दोनों होंगे, यानी हमारी, अ, फिजिकली हमें क्या चेंजेस आ रहे हैं, हम बड़े हो रहे हैं, कुछ चीज़ें सीख रहे हैं, और क्वालिटेटिव जो हमारे इमोशंस, हमारी फीलिंग्स, हमारे सोशल, मॉरल, जो ये development हो रही है वो सारी, यानी development कंसीडर करते हैं हम सब कुछ।
फिजिकल development, हमारा मोरल, कॉग्निटिव, सोशल, सारी डेवलपमेंट्स इसमें आएंगी। तो हम क्या कहते हैं, development एक चेंज होता है हमारी बॉडी में जो हमारा कॉन्सेप्शन से डेथ तक होगा। मतलब नाइन्थ, नाइन मंथ्स, जब वो बेबी के पैदा होने से पहले नाइन मंथ होते हैं, वहाँ से स्टार्ट होकर जब तक इंसान मरता है तब तक उसमें development चलती रहेंगी। तो development is a life long process. और किसी भी रैंडम चेंज को development नहीं कह सकते कि बंदा बीमार हो गया तो उसमें development हो रही है कुछ, या development घट रही है, नहीं, वो एक टेम्परेरी है, फेज है, वो उससे वो जल्दी निकल जाएगा। लेकिन उस टेम्परेरी फेज को अगर वो टेम्परेरी चीज़ हमारे अंदर रह गई, परमानेंट बन गई, तो वो development है। और हर चेंज development नहीं होता। इस चीज़ को समझना इसलिए ज़रूरी है। ये कह देंगे कि एक बंदा बीमार है, वो बीमार होकर रिकवर हुआ, क्या उसने डेवलप किया? नहीं, उसने डेवलप नहीं किया, वो एक टेम्परेरी चेंजेस थे उसके अंदर जो ख़त्म हो गए अब। तो development हमारी पर्सनैलिटी को इंक्लूड करता है, मेंटल को और इमोशनल एस्पेक्ट्स को। Development five type, six types के होते हैं। फिजिकल development जो हमारी बॉडी ग्रोथ कर रही है, कॉग्निटिव यानी हमारी आ, मतलब हमारा दिमाग कितना विकसित हो रहा है, हम चीज़ों को कितनी फास्ट सीख रहे हैं। कोई बच्चा नौ महीने का चलना शुरू कर देता है, कोई डेढ़ साल का चलता है, तो वो उनके कॉग्निशन में फ़र्क है, उनकी बुद्धि का विकास कितनी जल्दी और लेट हो रहा है, इमोशंस कितनी जल्दी वो कंट्रोल करता है या कितनी जल्दी उसमें इमोशंस आते हैं। मॉरल development का मतलब सोसाइटी से रिलेटेड, कि वो सोसाइटी के रूल्स रेगुलेशंस अपने दिमाग में कितनी जल्दी फिट करता है, लैंग्वेज कितनी जल्दी सीख रहा है। सोशल development मतलब वो सोसाइटी, मॉरल का मतलब वो रूल्स कितनी जल्दी अपना रहा है, और सोशल development का मतलब वो आपस में लोगों के साथ इंटरेक्ट कैसे कर रहा है। Maturation is a physical, intellectual और emotional development of a personal. ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना बंदा मेच्योर हो गया, मेच्योर का मतलब क्या होता है, ये मतलब बीच में मैंने कुछ कुछ चीज़ें हाईलाइट की हैं क्योंकि ये आती हैं। तो मेच्योर का मतलब होता है कि वो फिजिकली और इंटेलेक्चुअल और इमोशनल कितना डेवलप हुआ है। नेक्स्ट, और ये ना बहुत ज़्यादा कोई बच्चा कितना मेच्योर होता है, इसे बहुत ज़्यादा हेरिडिटी से बोला जाता है कि तुम्हारे खानदान में सारे मेच्योर पैदा होते हैं तो तुम मेच्योर ही होगे। नाउ एक वर्ड आता है ग्रोथ। ग्रोथ और development में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। तो ग्रोथ जो है वो फिजिकल development को बोलते हैं, और development हमारा क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों होगी, लेकिन ग्रोथ सिर्फ क्वांटिटेटिव होगी कि हमारी बॉडी इतनी बढ़ रही है, हाइट बढ़ गई, वेट बढ़ रहा है, वेट कम हो रहा है, ये चीज़ें, यानी कि हमारी ग्रोथ सिर्फ फिजिकल एस्पेक्ट्स को लेती है, लेकिन development हमारे सारे एस्पेक्ट्स ले रही है। ग्रोथ सिर्फ हाइट वेट इन चीज़ों से रिलेट करेगी, लेकिन development हमेशा हर चीज़ को रिलेट करेगी। ग्रोथ एक सर्टेन एज के बाद रुक जाती है। हम कहते हैं ना एडोलसेंट के बाद कि अब ये बच्चा बड़ा हो गया, सत्रह अठारह साल का हो गया, कि अब इसकी हाइट नहीं बढ़ेगी, यानी अब उसकी ग्रोथ रुक गई है, लेकिन उसका development नहीं रुका है। तो development डेथ तक जाएगा। ग्रोथ को हम मेजर कर सकते हैं, development को सिर्फ एसेस कर सकते हैं। ग्रोथ और development के लिए ये छह फैक्टर हमारे जो हैं क्या कहते हैं मैटर करते हैं। हेरिडिटी, बच्चों में कुछ चीज़ें पीछे से ही आती है, खून में होती है उनके। उनका जेंडर क्या है, उनको कैसा एनवायरनमेंट मिल रहा है, कैसा खाना पीना मिल रहा है। अर्ली स्टिमुलेशंस मतलब उनके साथ कुछ बचपन में घट गया हो, कुछ ऐसी चीज़ें हो गई हो जिनसे वो जल्दी मेच्योर हो गए हों। और चाइल्ड रियरिंग प्रोसेस प्रैक्टिसेस मतलब उनका पालन पोषण कैसा हो रहा है। मतलब ऐसा भी है कि एक बच्चे को अच्छा खाना पीना मिल रहा है, एनवायरनमेंट भी अच्छा मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, लेकिन दो बच्चों में फ़र्क क्या है कि एक के पेरेंट्स जॉब पे जाते हैं, एक के पेरेंट्स घर, एक की मम्मी घर पे रह रही है उसके पास। तो वो क्या हो रहा है, जो जिसकी मम्मी घर पे रह रही है ना, वो ज़्यादा अच्छा मेच्योर हो जाए, मतलब वो बच्चा थोड़ा अपने बचपन में रहेगा, वो चीज़ें बेटर सीख जाएगा। और जिसके पेरेंट्स जॉब पे जा रहे हैं वो जल्दी मेच्योर हो जाएगा, लेकिन उसका बचपन खो जाएगा। ह्यूमन development की फोर स्टेजेस होती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेजेस हैं। इसमें फोर स्टेजेस जो हैं हमारे एग्जाम के अकॉर्डिंग होंगी। जो इन्फेंसी जो स्टेज है वो इन्फेंसी और अर्ली चाइल्डहुड एज। पहली है इन्फेंसी, मतलब बच्चा जन्म से दो ढाई साल तक का। सेकंड है, अभी करवाती हूँ ये सारी, अर्ली चाइल्डहुड दो से छः साल तक का बच्चा, फिर लेटर चाइल्डहुड सात से ग्यारह साल तक का, और लास्ट में एडोलसन तेरह से उन्नीस साल। जो पीजीटी वाले हैं वो चाइल्डहुड और एडोलसन पे फोकस करेंगे। जो टीजीटी वाले हैं वो किस पे फोकस करेंगे, अर्ली चाइल्डहुड और लेटर चाइल्डहुड। और जो पीआरटी फोकस करेंगे हमारे इन्फेंसी और अर्ली चाइल्डहुड पे, क्योंकि इन्हीं टाइप के बच्चों को उन्हें फेस करना होता है। लेकिन हमें पढ़ना चारों है, एक बार चारों को दिमाग से निकालना ज़रूरी है। इन्फेंसी में बच्चा क्या होता है, अपने पहले कुछ सालों में आता है, अपनी सेंसेस से समझ बनाता है वो, बस इतना याद रखना, सेंसेस से समझ बनाता है, मतलब कैसे वो चीज़ें छू छू के देखता है, सारी मुंह में डाल के देखता है, वो देखता है, उन्हें टच करता है, टेस्ट करता है, उसके अकॉर्डिंग फिर उसे पता चलता है कि ये चीज़ मेरे लिए अच्छी है या नहीं। जैसे कोई छोटा सा एक डेढ़ साल का बच्चा, उसने किसी चीज़ से चोट खा ली तो वो उसे दोबारा छुएगा नहीं, क्योंकि उसने अपनी टच करके छू के उसे समझ लिया कि इसे चोट लगती है। <clears throat> एक हमारे थियोरिस्ट साइकोलॉजिस्ट हैं पियाजे, पियाजे ने बोला इस एज को सेंसरी मोटर स्टेज। जो पीआरटी वाले हैं नोट करें इस चीज़ को। <clears throat> इस एज में बच्चा सीखता क्या क्या है? <coughs> सॉरी, एक तो ग्रॉस मोटर development और एक फाइन मोटर। ग्रॉस मोटर मोटर मतलब जो अपने बड़े बॉडी पार्ट्स, हाथ पैर हो गए, इनसे सीखता है चीजें, ये चलाने सीखता है। और फाइन मोटर मतलब छोटे बॉडी पार्ट्स, मतलब फिंगर्स हो गई या कुछ ऐसी चीजें होगी। इसमें ये देख लो वो क्या क्या सीखता है। तीन महीने का बच्चा अपनी गर्दन टिकानी सीखता है। तीन महीने से पहले बच्चे को गर्दन टिकानी नहीं आती होती। पाँच महीने का बच्चा सहारा लेके, पाँच छः महीने का बच्चा बैठना सीख जाता है सहारा ले लेके। फिर ग्यारह महीने वाला क्रॉल करना शुरू करता है। बारह महीने वाला खड़ा हो जाता है, जैसे बेड पकड़ के, चेयर पकड़ के खड़ा हो गया। फिर उन्हें चलना भी सीखता है। तेरह चौदह महीने का बच्चा ना आराम से चलना शुरू कर देता है। नॉर्मल बच्चे की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, एक्सेप्शंस नहीं कि कोई बच्चा कभी सीख रहा कोई कभी। नॉर्मल बच्चा इसी एज में सीखता है। अठारह महीने का, डेढ़ पौने दो साल का बच्चा जो होता है वो नॉर्मली भागना शुरू कर देता है चीज़ों को देख के, लेकिन वो संभलना नहीं सीखता होता पूरा। और चौबीस महीने का जो बच्चा है, दो साल का बच्चा है, वो कहीं सीढ़ियाँ मिल जाए उसे, दो सीढ़ियाँ, उन पे चढ़ना शुरू कर देगा। और तीन साल के बच्चे को तो आप साइकिल दिलवा ही देते हो। और फाइन मोटर में फोर मंथ का बच्चा है जो जैसे रिंग पकड़ ली, किसी की चेन पकड़ ली, चीज़ें सीख जाता है। और सात महीने का बच्चा कोई चीज़ें पकड़ना सीख जाता है अपने हाथ में, उसके हाथ में कुछ दो वो पकड़ लेगा उसे। और नौ महीने का बच्चा है जो चीज़ों को उंगलियों में पकड़ना सीख जाता है। तो ये थोड़ी बहुत चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है अर्ली चाइल्डहुड एज। इसको बहुत सारे नाम से बोलते हैं, pre gang age, pre school age और टॉय एज। जो ये प्री लगाया है मतलब इस एज से पहले वाली एज, यानी ये अगली एज है इसकी। ग्रोथ बिल्कुल रैपिड नहीं होती इस एज में। मसल्स और आईज डेवलप होती हैं क्योंकि तो बाहर से development नहीं लग रही होती। वॉकिंग सीखता है, रनिंग, बैलेंसिंग, सेल्फ ड्रेसिंग भी सीखता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, सेल्फ ड्रेसिंग, इस पे क्वेश्चन आता है। दो से छः साल का बच्चा खुद को तैयार करना सीखता है। मतलब अगर आप इस चीज़ को दिमाग में बिठाओ कि वो दो से छः साल का बच्चा क्या करता है, वो अपनी ड्रेसेस खुद चूज़ करता है। मम्मी नहीं ये नहीं पहननी, मुझे वो पिंक वाली फ्रॉक पहननी है या ब्लू वाली ड्रेस पहननी है, इस टाइप में वो खुद को तैयार करना सीखता है। लैंग्वेज development इस एज में बहुत अच्छी होती है। जो वो आसपास में सुनेगा लैंग्वेज वही सीखेगा। अगर आपको एक बच्चे को इंग्लिश सिखानी है ना, इस एज में किसी इंग्लिश वाले के पास छोड़ दो, वो इंग्लिश सीख जाएगा खुद से। सेल्फ सेंट्रिक होता है थोड़ा, उसे खुद का ही पता होता है, उसे दुनिया का नहीं पता होता क्या चल रहा है आसपास, उसे खुद से मतलब होता है। उसे नहीं पता कि अगर वो ड्रेस वॉशिंग में है तो वो धुलेगी अभी, उसे आप समझा नहीं पाओगे। उसे वही ड्रेस पहननी है चाहे उसे मैली पहननी पड़े।
ये पढ़ लेना अराउंड दिस। इसमें कौन कौन सी development होती है आप खुद ही देखो, ढाई से छः साल के बच्चे में क्या क्या चीज़ें होती हैं। भागना कूदना सीख जाता है, साइकिल चलानी सीख जाएगा बिना सपोर्ट के, या फिर बॉल कैच वैच सीख जाएगा। जो ये फाइन मोटर है ये इंपॉर्टेंट है इसकी। सेल्फ ड्रेसिंग, वो खुद ड्रेस करना सीखता है, खुद खाना सीखता है, ग्रूमिंग, खेलना, हैंड राइटिंग सीखता है, कॉपी करना सीखता है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, कॉपी करना सीखता है वो सबको। जो वो किसी को भी करते देखेगा ना वो बोलेगा। जैसे कि आपकी मम्मी का नाम है, आपकी मम्मी के नाम से कोई बुला रहा है उन्हें, सपोज किसी भी नाम से बुला रहा है, तो वो खुद भी अपनी मम्मी को नाम से बुलाना शुरू कर देता है, वो कॉपी करता है उन चीज़ों को। कोई किसी को डांट रहा है तो वो उसी के सामने उसको वैसे ही डांटेगा। तो ये बच्चे ऐसे सीखते हैं, कॉपी करना सीखते हैं, एक्ट करना सीखते हैं, किसी की नकल उतारते हैं। लेटर चाइल्डहुड एज, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ज़्यादा पीरियड ऑफ एक्सेलेंस होता है और स्यूडो मेच्योरिटी एज होती है। स्यूडो मेच्योरिटी का मतलब क्या होता है, बच्चा खुद को बड़ा समझता है, मतलब वो बड़ा बनता है। जैसे बड़े बातें करते हैं, दादी अम्मा टाइप्स बोलते हैं ना कुछ बच्चों को, वो इस एज में बनते हैं, सात से ग्यारह साल की उम्र में। ये फ्राइड जो है हमारे, उन्होंने बोला ये लेटेंसी पीरियड है। ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। स्कूल एज है, ट्रबलसम एज है, क्वारलसम एज है, मतलब इसमें बहुत बहुत शैतानियाँ करते हैं बच्चे, गैंग बनाते हैं अपने स्कूल में जाके। इसको स्कूल एज भी इसलिए बोलते हैं क्योंकि बच्चे को सबसे ज़्यादा स्कूल इस एज में प्यारा होता है। वो ना स्कूल जाने से बिल्कुल नहीं कतराएगा, संडे को भी तैयार होके खड़े हो जाते हैं बच्चे, हमें स्कूल जाना है। उन्हें बहुत समझाना पड़ता है। क्रिएटिव होते हैं, बहुत क्रिएटिव होते हैं और खेलने कूदने में ध्यान रहता है उनका, प्ले एज भी बोलते हैं इसे। फिजिकल development जो है वो सबसे ज़्यादा इस एज में होती है। एरिक्सन इस एज को इंडस्ट्रीज वर्सेस इंफीरियरिटी बोलते हैं। अगर इस एज में कोई डर बैठ गया ना बच्चे को, वो कभी नहीं जाएगा। और इस एज में लॉजिक्स बहुत अच्छे सॉल्व करते हैं बच्चे। तो इसमें पॉइंट्स नोट करने हैं आपको, पूरा पूरा पैराग्राफ्स नहीं पढ़ने। आपने देखा हो मेरे नोट्स भी पॉइंट्स के बेसिस पे हैं। एडोल्सन क्या होती है, टीन एज होती है थर्टीन से नाइनटीन। ये जो होता है ट्रांजिशन होता है चाइल्डहुड से एडल्टहुड में, बच्चा बच्चे से बड़ा होता है, ठीक है। प्यूबर्टी एज भी बोलते हैं इसे। इसमें बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल और फिजिकल चेंज आते हैं। बच्चा सडनली उसके फेस पे जैसे दाढ़ी मूछ आने लगी या लड़कियों के बाल लंबे होने लगे, और बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, इसी वजह से बहुत ज़्यादा फिजिकल चेंजेस होते हैं। और <clears throat> इंटेंस सोशलाइजेशन होती है, मतलब जो हम बोलते हैं बच्चों पे पीयर प्रेशर होता है बच्चों पे इस टाइम पे, वो एक दूसरे को देख देख के अपने ऊपर इतना ज़्यादा स्ट्रेस डाल देते हैं। तो स्टैनली हॉल इस एज को स्ट्रेस स्ट्रॉम एज बोलते हैं। और फॉर्मल ऑपरेशनल एज होती है ये, मतलब बच्चे टफ से टफ प्रॉब्लम इस एज में सॉल्व कर सकता है। एक फोर्टी ईयर वाला इस एज, फोर्टी ईयर वाला उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएगा जो एक टीन एज वाला कर जाएगा ईजीली, अगर वो सीख जाए तो। तो ये हमारा टॉपिक था, इसके बेस पे कुछ क्वेश्चंस अगर आप देखना चाहो तो। Writing are improve during, writing और रनिंग कौन सी एज में सीखता है बच्चा? वही दो से छः साल के बीच में, अर्ली चाइल्डहुड में। ये क्वेश्चन नंबर टू में पूछा हुआ था, मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं लिखा कि टॉडलरहुड एज किसे बोलते हैं। टॉडलरहुड एज मतलब जिसमें बच्चा रेंगता है या फिर आ, क्या बोलते हैं उसे, क्रॉल करना सीखता है, वो होती है एक से तीन साल के बीच में। मतलब उसे क्रॉल लाइक टॉडलर की तरह, टॉडलर आपको पता उसको बोलते हैं मेंढक टाइप चीज होती है, उदल बहुत फुदकता है, सीधा चल नहीं सकता, उसे सहारा चाहिए, क्रॉल करता रहता है ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तन्वी और मानवी हैं, दोनों पाँच साल की हैं, दोनों की बॉडीज में डिफरेंस हमें कब दिखना शुरू होगा? ठीक है, तो वो ऑब्वियस उन्होंने पहले ही बोल दिया वो पाँच साल की, इतना तो पढ़ने की जरूरत नहीं। पाँच साल का बच्चा कौन से में होएगा, इन्फेंसी में होएगा, टॉडलरहुड या early childhood? Obviously early childhood में होता है पाँच साल का, तो दो से छः की उम्र कौन सी होती है, अर्ली चाइल्डहुड की। इस टाइप के इजी क्वेश्चंस ही होते हैं, तो आपको बस एक बार देखना होता है। According to पियाजे, during the first sensory motor substage infants behaviours are, इन्होंने कहा है कि सेंसरी मोटर की जो स्टेज होती है उसके अकॉर्डिंग जो बच्चे होते हैं उनमें उनका बिहेवियर में क्या होते हैं सबसे ज़्यादा, रिफ्लेक्सेस होते हैं। रिफ्लेक्सेस का मतलब सेंसेस, वो सेंसरी मोटर एज का नाम ही क्या है, सेंसरी मोटर एज, यानी वो अपने सेंसेस से काम ले रहे हैं। इन्फेंट्स मतलब जो बर्थ से दो साल तक के बच्चे हैं, वो अपने रिफ्लेक्सेस मतलब अगर तुम उनकी तरफ ऐसे करो, आ, मतलब कैसे बताऊं, एकदम उनकी तरफ हाथ करोगे या ताली बजाओगे वो एकदम से रिफ्लेक्ट करेंगे, वो उनके रिफ्लेक्सेस बहुत ज़्यादा तेज होते हैं, उनको बोलते हैं senses. Next question, during to six to seven year child start taking interest in, छः से दस साल का बच्चा सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट किस चीज़ में लेता है? अभी हमने पढ़ा छः से ग्यारह साल की भी उम्र कहाँ पे होती है, लेटर चाइल्डहुड, उसे बोलते हैं स्कूल एज। उस एज में बच्चा सिर्फ स्कूल जाना पसंद करता है, खेलना कूदना पसंद करता है, उसे नहीं पता होता धर्म क्या है, सेक्स क्या है, ह्यूमन बॉडी में कि मैं मोटा हूँ पतला हूँ, इन चीज़ों से उसे फ़र्क नहीं पड़ता। उसे टीन एज में जाके फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से। अभी तो वो बस स्कूल में मस्त होता अपने, या फ्रेंड्स में या स्कूल में।
कौन सी स्टेज को स्टेज ऑफ आइडेंटिटी बोलते हैं? ये क्वेश्चन आगे आएंगे क्योंकि हर ये चार स्टेजेस ही हैं। इन्हीं चार स्टेजेस को अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट ने अलग-अलग नाम दिए हैं, बस हमें वो याद रखने हैं। तो स्टेज ऑफ आइडेंटिटी, अगर हम इसे थोड़ा सा गेस करें, किस उम्र में बच्चे को अपनी पहचान पे वो होती है कि हाँ मैं ऐसा हूँ, मेरी ये पहचान है, मेरे पास इतना पैसा है, मैं इस, मेरे फादर इस पोजीशन पे है, ये सब चीज़ें किस एज में जाती हैं? बिल्कुल टीन एज में जाती हैं। टीन एज को हम क्या बोलते हैं? एडोलसेंट एज। तो ये हमारे कुछ क्वेश्चंस थे, ये टॉपिक था development का। अगर आपको अच्छा लगा हो प्लीज़ वीडियो लाइक करें और मुझे प्लीज़ रिस्पॉन्स दें ताकि मैं अगली वीडियो के लिए खुद को मोटिवेट कर सकूं, because I am also preparing for a lot of exams और मुझे खुद भी पता है कि मैं कितनी प्रेशराइज हूँ। तो I am just trying to help you out, so please cooperate and subscribe the channel. Thank you for the cooperation.